हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Tausif EduWorld में। दोस्तों, Microsoft Excel में एक डेटा है हमारे पास जिसे इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट करना है और हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों, Microsoft Excel में ये नहीं होगा, उसके लिए हम गूगल शीट का हेल्प लेंगे। तो कैसे करेंगे दोस्तों, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अब हम आ गए हैं Microsoft Excel के शीट पर और हमारे पास यहाँ पर तीन शीट है और तीनों शीट में अलग-अलग डेटा दिया हुआ है और हमें इन सारे डेटा को कन्वर्ट करना है। जैसे फर्स्ट शीट में हमारे पास कुछ फ्रूट्स का नाम दिया हुआ है जो कि इंग्लिश में है और हमें इसे हिंदी में कन्वर्ट करना है। उसी तरह से दूसरे शीट पर जो है यहाँ पर कुछ नाम दिया हुआ है और इन सारे नामों को इंग्लिश में हिंदी में कन्वर्ट करना है। और फिर तीसरे शीट में यहाँ पर कुछ स्टेट का नाम दिया हुआ है जो कि हिंदी में है और इसे हमें इंग्लिश में कन्वर्ट करना है। तो दोस्तों, हम यहाँ पर Microsoft Excel में ट्रांसलेट नहीं कर सकते हैं या फिर कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, उसके लिए हमें गूगल शीट का हेल्प लेना होगा। तो सबसे पहले हम अपना इंटरनेट ब्राउज़र ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद हम यहाँ पर सिंपली टाइप करेंगे शीट्स। जैसे ही टाइप करेंगे शीट्स गूगल टाइप करेंगे और एंटर करेंगे। जैसे एंटर करेंगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर एक लिंक आ जाएगा Google Sheets का, ऑनलाइन स्प्रेडशीट एडिटर। इस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो अगला जो पेज खुलेगा यहाँ पर हमको गो टू शीट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे पास जो है गूगल शीट ओपन हो जाएगा। अब हमें यहाँ से ब्लैंक पेज चुनना है, ब्लैंक शीट चुनना है तो ब्लैंक पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास एक न्यू शीट ओपन हो जाएगा। अब हमें यहाँ पर जो है ट्रांसलेट करना है या फिर कन्वर्ट करना है। तो सबसे पहले हम Microsoft Excel पे पहुँचते हैं और यहाँ से जिन नामों को कन्वर्ट करना है तो इन सारे नामों को, जैसे फ्रूट्स का नाम है, इसे सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल सी से इसे कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद फिर से हम Google Sheets में आएंगे और यहाँ पर इसे पेस्ट कर देंगे। जब पेस्ट करेंगे तो उसके बाद हमें अगले सेल में यहाँ पर अगले कॉलम में फार्मूला टाइप करना है। टाइप करेंगे इक्वल टू Google Translate. यहाँ पर देख सकते हैं नीचे फार्मूला आ गया है Google Translate. पहला आर्ग्यूमेंट है टेक्स्ट, तो टेक्स्ट में हम ये वाला सेल सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और सोर्स लैंग्वेज में जिस लैंग्वेज में टाइप किया हुआ है उस लैंग्वेज को देंगे। तो सोर्स सोर्स लैंग्वेज में इंग्लिश देंगे, इंग्लिश के लिए ई एन होता है, डबल कोट लगाएंगे, कॉमा लगाएंगे। और टारगेट लैंग्वेज में हमें हिंदी में कन्वर्ट करना है तो हिंदी के लिए एच आई टाइप करेंगे, डबल कोट क्लोज और ब्रैकेट क्लोज करके एंटर करेंगे तो यहाँ पर लोडिंग होगा और उसके बाद हिंदी में ये नाम कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसे ड्रैग करेंगे तो सभी फ्रूट्स का नाम हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हमें सिंपली यहाँ से इस पूरे डेटा को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल सी से इसे कॉपी करेंगे और Microsoft Excel के शीट पे आएंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे तो सारा, सारे फ्रूट्स का नाम जो है बहुत ही आसानी से इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। उसी तरह से दूसरे शीट को देख लेते हैं, यहाँ पर कुछ नाम है और इसे भी सेम उसी तरह से हमें आ, हिंदी में कन्वर्ट करना है। तो यहाँ से इसे कॉपी करेंगे और अगले सेल में अगले कॉलम में यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे। फिर से यहाँ पर हम वही फार्मूला लगाएंगे, टाइप करेंगे इक्वल टू Google Translate.
और यहाँ पर टेक्स्ट में हम ये वाला सेल सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और सोर्स लैंग्वेज में यहाँ पर ई एन टाइप करेंगे, डबल कोट लगाएंगे, कॉमा लगाकर टारगेट लैंग्वेज में यहाँ पर एच आई टाइप करेंगे, double quote close, bracket close और एंटर करेंगे और इसे ड्रैग करेंगे तो सारा नाम हिंदी में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसे भी हम कॉपी करेंगे कंट्रोल सी से और फिर से Microsoft Excel के शीट पे आएंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। दोस्तों अब हम देख लेते हैं हमारे पास जो कुछ स्टेट का नाम है जो कि पहले से हिंदी में टाइप किया हुआ है और हमें इसे इंग्लिश में कन्वर्ट करना है, तो उसी तरह से इसे भी हम सेलेक्ट करके कॉपी करेंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद फिर से हमें वही फार्मूला लगाना है, इक्वल टू Google Translate और यहाँ पर टेक्स्ट में हम ये वाला सेल सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे और सोर्स लैंग्वेज में चूँकि ये हिंदी में ऑलरेडी पहले से टाइप किया हुआ है तो सोर्स लैंग्वेज में हम यहाँ पर एच आई टाइप करेंगे हिंदी के लिए, कॉमा लगाएंगे और उसके बाद टारगेट लैंग्वेज में ई एन टाइप करेंगे इंग्लिश के लिए, हमें इंग्लिश में कन्वर्ट करना है। उसके बाद एंटर करेंगे और जब इसे ड्रैग करेंगे तो सभी स्टेट का नाम इंग्लिश में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हम इसे कॉपी करके Microsoft Excel के शीट पे आएंगे और यहाँ पर पेस्ट कर देंगे तो बड़ी ही आसानी से हम हिंदी से इंग्लिश और इंग्लिश से हिंदी में डाटा को कन्वर्ट कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा, ये ट्रिक अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।